तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले शुक्रवार यानी कि 8 मार्च को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन की फिल्म शैतान, जिसने फिलहाल सिनेमाघरों में तहलका मचा रखा है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है। जहां दोस्तों, अभी तक शैतान फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जिस तरह से परफॉर्म किया है और आज एक बार फिर से फिल्म के कलेक्शन में हमें उछाल देखने को मिला है, तो अभी ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि बॉलीवुड की इतनी फिल्में रिलीज होने के बावजूद भी फिल्म शैतान की कमाई पर कोई भी फर्क नहीं पड़ा है। सभी फिल्में अपनी जगह पे एक करोड़, डेढ़ करोड़, दो करोड़ की कमाई कर रही है, लेकिन शैतान फिल्म बॉक्स ऑफिस पर वो कमाल अभी भी कर रही है जो सब चाहते थे। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि अजय देवगन की फिल्म शैतान ने सिनेमाघरों में पंद्रह दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म का आज सोलहवां दिन है, यानी कि फिल्म का आज तीसरा सैटरडे है। और दोस्तों, आज तीसरे सैटरडे को एक बार फिर से फिल्म के कलेक्शन में हमें काफी अच्छा उछाल देखने को मिला है। तो फिलहाल इस वीडियो में हम बात करेंगे शैतान अपने पहले पंद्रह दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने सोलहवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई कर रही है और फिल्म का सोलह दिनों का total world wide box office collection कितना हो जाएगा। तो दोस्तों, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, अगर बात करें फिल्म शैतान की, तो शैतान का फैंस को बहुत ज्यादा इंतजार इंतजार था और खास करके जब से फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था तो फिल्म का ट्रेलर देखने के बाद तो रोंगटे खड़े कर देने वाला ट्रेलर था और तभी से फिल्म की बहुत ज्यादा हाइप बनी थी। और यही वजह है कि फिल्म शैतान को अपने पहले ही दिन से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, सभी लोग इस फिल्म को पसंद कर रहे हैं और अभी तक जिस जिसने ये फिल्म नहीं देखी है वो भी सिनेमाघरों में जाकर इस फिल्म को देख रहे हैं और यही वजह है कि फिल्म के कलेक्शन में अभी तक हमें गिरावटें देखने को नहीं मिल रही है। आपको बताता चलूं मैं कि शैतान जो कि एक हिंदी लैंग्वेज की हॉरर थ्रिलर फिल्म थी, जिसको डायरेक्ट किया था विकास बहल ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया था विकास बहल, ज्योति देशपांडे और अजय देवगन ने। फिल्म में हमें अजय देवगन के साथ ज्योतिका, आर माधवन और जानकी बोदीवाला अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म का बजट लगभग 80 करोड़ रुपए से भी कम का था, तो वहीं फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग बयालीस सौ स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। लेकिन बात करूं मैं फिल्म के अभी तक के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो दोस्तों आपको बताता चलूं मैं कि फिल्म शैतान जब रिलीज हुई थी सिनेमाघरों में तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर 15 करोड़ 21 लाख रुपए की इंडिया से नेट ओपनिंग की थी। उसके बाद फिल्म का जो तीन दिनों का वीकेंड रहा था, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, वो रहा था 55 करोड़ 13 लाख रुपए इंडिया से नेट। वहीं फिल्म ने जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन कर लिया था वो 80 करोड़ 31 लाख रुपए कर लिया था। उसके बाद फिल्म ने 10 दिनों में 106 करोड़ 1 लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली थी। वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था 10 दिनों का वो एक सौ बावन करोड़ 11 लाख रुपए था। ग्यारहवें दिन फिल्म ने कमाए थे 3 करोड़ 18 लाख रुपए। बारहवें दिन फिल्म का कलेक्शन 3 करोड़ था और तेरहवें दिन फिल्म ने कमाए थे 2 करोड़ 80 लाख रुपए। चौदहवें दिन फिल्म का कलेक्शन था 2 करोड़ 66 लाख रुपए। जहां दोस्तों चौदहवें दिन यानी कि फिल्म ने थर्सडे को दो करोड़ छियासठ लाख रुपए की कमाई की थी। और फिल्म का जो चौदह दिनों का ऑफिशियल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन था, चौदह दिनों में फिल्म शैतान ने 117 करोड़ अड़सठ लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली है। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 140 करोड़ 10 लाख रुपए हो चुका है। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए हैं 28 करोड़ 32 लाख रुपए और कुल मिला के फिल्म की जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई हुई है वो एक सौ अड़सठ करोड़ बयालीस लाख रुपए हुई है। और दोस्तों ये वाकई शानदार है, चौदह दिनों में एक सौ अड़सठ करोड़ बयालीस लाख रुपए। अब मुझे यकीन हो गया है कि ये फिल्म आराम से पूरे वर्ल्ड में दो सौ करोड़ के क्लब में तो शामिल जरूर हो जाएगी। पंद्रहवें दिन यानी कि तीसरे फ्राइडे को फिल्म का कलेक्शन रहा दो करोड़ पचास लाख रुपए का। और दोस्तों आज सोलहवां दिन है, यानी कि फिल्म का तीसरा सैटरडे है। आईपीएल भी शुरू हो चुका है और बॉलीवुड की और बड़ी बड़ी फिल्में रिलीज हो चुकी है, लेकिन बावजूद इसके आज एक बार फिर से फिल्म शैतान साढ़े तीन से चार करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। और फिल्म की जो सोलह दिनों की टोटल कमाई है वो एक सौ चौबीस करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में एक सौ सतहत्तर करोड़ रुपए कर जाएगी। और वैसे तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो चुकी है, लेकिन अगर चालीस पचास करोड़ रुपए और कमा लिए तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हो जाएगी। लेकिन दोस्तों आपको कैसी लगी ये फिल्म शैतान, कमेंट में जरूर बताइएगा।